नमस्ते दोस्तों, Life Means More में आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों, ऑफिस में प्रमोशन पाने से आप अपनी कंपनी में अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, साथ ही अच्छा वेतन भी कमा सकते हैं और बहुत सी सहूलतें भी प्राप्त कर सकते हैं। अपनी कंपनी में अपने करियर को प्रभावी ढंग से आगे बढ़ाने के लिए आपको उत्कृष्ट प्रदर्शन करने और अपने पर्यवेक्षकों का ध्यान आकर्षित करने की आवश्यकता होती है। जबकि अधिकांश कार्यस्थलों में नौकरी में पदोन्नति के लिए प्रदर्शन, अनुभव और कौशल सामान्य आवश्यकताएं हैं। आप अपने इच्छित वरिष्ठ पद के लिए सही उम्मीदवार बनने के लिए कई कदम उठा सकते हैं। इस वीडियो में हम नौ ऐसी प्रभावी रणनीतियों पर चर्चा करेंगे जो आपको आपके ऑफिस में पदोन्नति पाने की संभावना को बढ़ाने में मदद करेगी। हालांकि पदोन्नति की आवश्यकताएं हर एक कंपनी में भिन्न हो सकती है। आप वीडियो में दिए गए इन कुछ टिप्स का उपयोग करके खुद को एक उपयुक्त उम्मीदवार साबित कर सकते हैं। पहली टिप है, ज़्यादा महत्व दे। अगर आप प्रमोशन पाना चाहते हैं तो आपको यह सोचना होगा कि आपकी कंपनी आपसे क्या चाहती है। हर उच्च अधिकारी चाहता है कि उनके कर्मचारी कंपनी के मूल्यों में योगदान दें। इसलिए हर काम को महत्व देना काम पर पदोन्नति पाने का एक शानदार तरीका है। इसके लिए अपनी कंपनी के विकास को आगे बढ़ाने के लिए अपने कौशल में सुधार करें। कंपनी के भीतर विभिन्न गतिविधियों में अपने ज्ञान, कौशल और अनुभव को लागू करने में सक्षम रहे और करियर के विकास के लिए नए अवसरों की तलाश करें। दूसरा पॉइंट है, पदोन्नति मिले हुए लोगों से सीखें। आपको प्रमोशन में मदद मिलने के लिए अपनी कंपनी के कुछ ऐसे लोगों पर करीब से नजर डालें जिन्हें हाल में ही पदोन्नत किया गया है। जिन लोगों को सफलतापूर्वक पदोन्नत किया गया है उनके व्यक्तित्व, उपलब्धियों और आदतों को देखें। ये अवलोकन आपको इस बात की बेहतर समझ देंगे कि खुद में सुधार लाने के लिए क्या जरूरी है। जैसे कुछ अधिकारी ऐसे कर्मचारियों को बढ़ावा देते हैं जो अच्छे सामाजिक कौशल का प्रदर्शन करते हैं और कंपनी के सभी कार्यक्रमों में भाग लेते हैं। यदि आपकी कंपनी में ऐसा हो रहा है तो आपको अधिक सामाजिक होने और कंपनी के अधिक कार्यक्रमों में भाग लेने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। कुछ अधिकारी चाहते हैं कि उनके कर्मचारी टीम लीडर बने। ऐसे मामलों में टीम परियोजनाओं में मदद करने की इच्छा दिखाने से आपको अपने पर्यवेक्षक या प्रबंधक के साथ संबंध बनाने में मदद मिल सकती है। तीसरा पॉइंट है, अपने प्रबंधक से प्रतिक्रिया मांगे।
यदि आप जानना चाहते हैं कि प्रमोशन पाने के लिए आपको वास्तव में क्या करने की आवश्यकता है तो आप अपने उच्च अधिकारी से कुछ बातें पता कर सकते हैं। आप अपने प्रदर्शन पर मूल्यवान प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे कि पदोन्नति के लिए अपने काम को अच्छे रूप से अपने पर्यवेक्षक के सामने प्रस्तुत करना, अपनी नौकरी की जिम्मेदारियों, उपलब्धियों और आपके द्वारा अर्जित किए गए कौशल और अनुभव की एक सूची बनाना और उदाहरण के साथ दिखाए कि आपके काम से कंपनी को कैसे लाभ हो सकता है। चौथा पॉइंट है, अपने कार्यस्थल पर ध्यान दें। कड़ी मेहनत करना महत्वपूर्ण है, लेकिन अगर आप कार्यस्थल पर सावधानी नहीं बरतते हैं तो आपके प्रयासों पर किसी का ध्यान नहीं जाएगा। यदि आप अपने बॉस को दिखाना चाहते हैं कि आप पदोन्नति के योग्य क्यों हैं, तो कंपनी में आपके योगदान को मान्यता दी जानी चाहिए। अपने प्रबंधक का ध्यान आकर्षित करने के लिए कर्मचारियों की बैठक या प्रदर्शन जांच जैसे अवसरों की तलाश करें, जहां आपके ज्ञान और क्षमताओं का प्रदर्शन किया जा सकता है। अन्य विभागों की योजनाओं में भाग लें। अपने प्रबंधक के साथ नियमित रूप से संपर्क करें, जिससे आप यह जान सके कि वे आपके प्रदर्शन के बारे में क्या सोचते हैं। पांचवा पॉइंट है, अपने नेतृत्व कौशल दिखाएं। जैसे जैसे आप उच्च पदों पर पहुंचेंगे, आपको अपने नेतृत्व कौशल में लगातार सुधार करने की आवश्यकता होगी। ऐसी कई युक्तियां हैं जो आपको प्रमोशन मिलवाने में मदद कर सकती है, जैसे कि अपने सहयोगियों के लिए एक रोल मॉडल बने और अपने काम के प्रदर्शन के माध्यम से उनका सम्मान अर्जित करें। जब भी कोई अवसर मिले, अपने पर्यवेक्षक को दिखाएं कि आप अपनी टीम के सदस्यों का नेतृत्व कर सकते हैं और उन्हें प्रेरित कर सकते हैं। साथ ही प्रत्येक परियोजना में असाधारण रूप से अच्छा प्रदर्शन करें, जिससे आप अपनी कंपनी के लिए अपरिहार्य हो जाए और प्रमोशन के लिए प्रमुख उम्मीदवार बन जाए। छठवां पॉइंट है, समस्याओं को पहचाने और हल निकालें। प्रत्येक व्यवसाय में अक्षमताएं और समस्याएं होती है। ऐसे समय में आप खुद को एक उत्कृष्ट कर्मचारी साबित कर सकते हैं या उन्हें हल करने के लिए अपना नेतृत्व कौशल दिखा सकते हैं। उन कारणों की तलाश करें जो उत्पादकता में बाधा डालते हैं, अनावश्यक लागत पैदा करते हैं, कार्यस्थल की सुरक्षा को कम करते हैं या कंपनी को अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने से रोकते हैं। फिर उन क्षेत्रों में सुधार के लिए एक योजना बनाएं। कंपनियां सेल्फ स्टार्टर्स को अत्यधिक महत्व देती है। यदि आप किसी ऐसे क्षेत्र में पहल करने का निर्णय लेते हैं जहां आपकी कंपनी कमजोर है, तो प्रमोशन के लिए अन्य उम्मीदवारों की तुलना में आपको लाभ मिल सकता है। सातवां पॉइंट है, काम में सकारात्मक रहे। किसी भी दबाव या संकट की घड़ी में शांत और सकारात्मक रहना एक अच्छे नेता का सबसे आवश्यक गुण है। अपने दिमाग को हमेशा सकारात्मक और केंद्रित रखें ताकि आप अपने काम में लगातार परिणाम दे सके और गलतियां करने की संभावनाओं को कम कर सके। यदि आप अपनी टीम के सदस्यों को सकारात्मक रहने में मदद करते हैं तो इससे कार्यालय में सभी के लिए अधिक अनुकूल वातावरण तैयार होगा।
आठवां पॉइंट है, हमेशा एक मजबूत कार्यनीति रखें। अंत में कर्मचारी पदोन्नति में अच्छा कार्य प्रदर्शन सबसे महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आपको लगातार एक ठोस कार्यनीति बनाए रखनी चाहिए और हर स्थिति में सबसे कठिन परिश्रमी व्यक्ति बनने का प्रयास करना चाहिए। आपको यह दिखाना चाहिए कि आपने अपनी वर्तमान भूमिका में महारत हासिल की है और आप कंपनी में कोई भी चुनौतीपूर्ण काम करने के लिए तैयार हैं। साथ ही अपने सहकर्मियों के बीच अलग दिखने और अपने बॉस को प्रभावित करने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहे, जैसे कि दैनिक कार्य कर्तव्यों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करना, प्रेजेंटेशंस देना या ग्राहकों के साथ बातचीत करना। और नौवां और आखिरी पॉइंट है खुद को हमेशा प्रेरित करना। ऑफिस में प्रमोशन बार-बार नहीं मिलता। कुछ लोगों को इस लक्ष्य को हासिल करने में सालों लग जाते हैं। पदोन्नति की दिशा में प्रयास करते रहने के लिए खुद को लगातार प्रेरित करना चाहिए। संदेह होने पर खुद से पूछें कि आप प्रमोशन क्यों चाहते हैं। जिन कारणों से आप पदोन्नत होना चाहते हैं उन्हें याद रखने से आपको अपने लक्ष्य के प्रति कड़ी मेहनत करने में मदद मिल सकती है। यह जानकर कि आप प्रमोशन के लिए क्यों जोर दे रहे हैं, इससे आपके लिए कड़ी मेहनत करना आसान हो जाएगा। इसलिए प्रमोशन पाने के अपने लक्ष्य से विचलित ना होने के लिए खुद को प्रेरित करें। तो ये थे कुछ टिप्स जो आपको आपके ऑफिस में प्रमोशन दिलवाने के लिए हमेशा काम में आ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Keep watching. Thank you.